So the question we have is, यहाँ पर हमें ये कहा गया है कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल वो किस टाइप का है, उसमें वो इक्विलेटरल ट्रायंगल ए बी सी है, उसमें जो डी है वो कोई भी एक पॉइंट है बी सी पर। नेक्स्ट कुछ इस तरह से वो पॉइंट है जिससे कि जो बी डी है, यानी कि अगर हम मार्क कर लें तो ये वाला जो पार्ट है ये बी डी, ये पूरा बी सी का वन थर्ड है। यानी कि अगर पूरा बी सी हमारा, लाइक अगर हम मान लें कि पूरा बी सी अगर हमारा थ्री सेंटीमीटर का है तो बी डी जो होगा हमारा वो होगा वन सेंटीमीटर। ये चीज़ यहाँ पर इस रिलेशन में कही गई है। नेक्स्ट, नेक्स्ट ये कहा गया है कि जो हमें प्रूव करना है वो करना है कि nine A D square, A D अगर हम देखें तो एक तरह से ये वाली हाइपोटेनस है एक ट्रायंगल की। नेक्स्ट वो इक्वल है सेवन ए बी स्क्वायर के। ये चीज़ हमें यहाँ पर प्रूव करनी है। सो स्टार्ट करते हैं इसे। लाइक अगर हम देखें यहाँ पर हमें जो ट्रायंगल दिया गया है ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। हमने अपनी तरफ से एक अल्टीट्यूड यहाँ पर ड्रॉ कर ली ए एम, जो कि एम यहाँ पर 90 डिग्री है। नेक्स्ट हमें पता क्या क्या है जब हमने अपनी तरफ से ये अल्टीट्यूड ड्रॉ कर लिया, ये तो इन्होंने रिलेशन दिया है खुद कि थ्री बी डी जो है वो बी सी के इक्वल होगा। हमने थ्री को यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया। हमें क्या पता है अपने अकॉर्डिंग जो रिलेशन है वो ये है कि बी एम जो है वो इक्वल होगा एम सी के। सेकेंड चीज़ हमें ये पता है बी सी को अगर हम हाफ कर दें तो वो भी बी एम के ही इक्वल होगा, क्योंकि एक तरह से दो इक्वल पार्ट में बट रहा है बी एम की वजह से, और बी एम नहीं ए एम जो ये अल्टीट्यूड ड्रॉ हो रहा है इसकी वजह से। और नेक्स्ट चीज़ अब हम क्या करेंगे, किस टाइप से हम ये रिलेशन प्रूफ करें। हमें तो ये पता है दो Triangles की हाइपोटेन्यूज है, दोनों के बीच में हमें रिलेशन प्रूफ करना है। रिलेशन हम तभी प्रूफ कर सकते हैं जब हम इन दो Triangles, यानी कि एक तो ये that is A D M and ये पूरा triangle that is A B M, इन दोनों Triangles को अगर लें और इनके बीच में कुछ रिलेशन पुट कर दें। लाइक अगर हम पहले ट्रायंगल ए डी एम अगर लें तो ए डी एम में हम एक चीज़ कह सकते हैं कि जो ए डी का स्क्वायर होगा वो इक्वल होना चाहिए D M square plus A M square. तो यहाँ पर अगर हम कुछ चीज़ें अज्यूम कर लेते हैं ताकि हमारी कैलकुलेशन थोड़ी सी ईजी हो जाए। लाइक हम मान लेते हैं कि जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है इसकी जो साइड्स हैं वो सिक्स ए है। अब हमने सिक्स ए क्यों माना है, हम सिर्फ ए भी तो ले सकते थे, हमने इसलिए माना है ताकि ज़्यादा फ्रैक्शन ना आए। तो हमने मान लिया कि इस इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो साइड है वो सिक्स ए है, यानी कि बी सी जो है वो सिक्स है। अगर बी सी सिक्स ए है तो बी डी जो है वो बी डी आ जाएगा हमारा टू ए, यानी कि ये पूरा इतना यहाँ से लेके यहाँ तक तो सिक्स ए है, यहाँ से लेके यहाँ तक टू ए है। दूसरा हमें ये भी पता है सिक्स ए जो होगा वो यहाँ पर थ्री ए थ्री ए तीन पार्ट में डिवाइड हो रहा होगा। तो हम कह सकते हैं कि एम सी जो होगा यहाँ पर जिसे हम बी एम भी कह सकते हैं, बी एम जो होगा हमारा यहाँ पर, उसकी वैल्यू कितनी आएगी? उसकी वैल्यू आएगी थ्री ए। अब ये थ्री ए है, ये टू ए है, ये बचा हुआ कितना होगा? ये बचा हुआ होगा हमारा डायरेक्टली हम कह सकते हैं ए। ये इंपॉर्टेंट था यहाँ पर, यानी कि ये वाली साइड हमारी ए आ गई इस ट्रायंगल में। सेकंड चीज़, सेकंड चीज़ अगर हम देखें, हमें ऑल्टीट्यूड भी पता हो सकता है यहाँ से, लाइक अगर हम ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल देखें तो इसमें ये थ्री ए है, ये सिक्स ए है, तो हम ये वाली साइड भी यहाँ से डिटरमाइन कर सकते हैं, क्योंकि सिक्स ए वाली साइड हाइपोटेन्यूज हो जाएगी, सो उस अकॉर्डिंग हम कर लेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स ए का स्क्वायर माइनस थ्री ए का होल स्क्वायर, सिक्स ए का whole square minus three A का whole square equal A M का स्क्वायर, क्योंकि अल्टीट्यूड है। तो ये आ जाएगा thirty six A square minus nine A square equal A M का स्क्वायर। तो ये आएगा ट्वेंटी सेवन ए स्क्वायर, और ट्वेंटी सेवन ए स्क्वायर को हम लिख देंगे three A root three equal A M, यानी कि जब आप ए एम यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो वो आ जाएगा थ्री ए रूट थ्री। अब कर लेते हैं इस चीज़ का यूज़ जो यहाँ पर हमें दी गई है, हमने रिलेशन देखा उसके अकॉर्डिंग। सो उसके अकॉर्डिंग हमें ए डी पता है, हमें सारी चीज़ें पता है। फिलहाल यहाँ ए डी हमें नहीं पता, ए डी की हमें ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि ए डी तो हम रिलेशन ही प्रूव करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें, हमें ए डी का रिलेशन ए बी के साथ प्रूव करना है, तो हमें ए डी ए बी दो चीज़ें हमारी इस इक्वेशन में आनी चाहिए। अब हमने ए बी को तो क्या माना हुआ है यहाँ पर, सिक्स ए, ए हमारा इस इक्वेशन में आ जाएगा, इसकी यहाँ पर इसे फिर इस टाइप से वैल्यू पुट करके हम सॉल्व कर लेंगे। लाइक ए डी को हम नहीं यहाँ पर रिमूव करेंगे और बाकी सारी चीज़ों को ए के रिस्पेक्ट में लिख देंगे ताकि ताकि लास्ट में हम उसे ए बी लिख सकें। तो ये आ जाएगा हमारा A D square equal D M. D M हमने देखा कि हमारा है ए, यानी कि ए का स्क्वायर प्लस ए एम का स्क्वायर, ए एम का स्क्वायर हम देख सकते हैं वो आएगा ट्वेंटी सेवन ए स्क्वायर। तो ये चीज़ हमारे पास आ जाएगी। नेक्स्ट इसे हम पुट कर सकते हैं like A D square equal twenty eight A square, ये पहली इक्वेशन हमारी फॉर्म हो गई। सेकंड, सेकंड चीज़ यहाँ पर ये है कि अगर हम देखें तो हमने जो माना हुआ है वो ए बी को सिक्स ए माना हुआ है, यानी कि हम लिख सकते हैं इसे कि ए बी जो है हमारा वो सिक्स ए के इक्वल है। हमें यहाँ पर ए ए हटाना है, ए बी लाना है, तो हम लिख सकते हैं यहाँ से ए जो है वो ए बी अपॉन सिक्स के इक्वल होगा। सो ए की जगह भी हम यहाँ पर ए बी अपॉन सिक्स भी लिख सकते हैं। सो ये आ जाएगा हमारा A D square equal twenty eight multiplied by that is A B square divided by six का स्क्वायर आ जाएगा थर्टी सिक्स। नेक्स्ट यहाँ पर ये दोनों आपस में कट हो जाएंगे, that is seven नाइन सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, उस अकॉर्डिंग तो ये आ जाएगा नाइन ए डी स्क्वायर, क्योंकि नाइन को हम लेफ्ट साइड शिफ्ट कर देंगे मल्टीप्लिकेशन में, equal seven A B square. तो बहुत ईजीली ये रिलेशन प्रूफ हो जाएगा। यही रिलेशन हमें इस क्वेश्चन में यहाँ पर प्रूफ करना था।